कारण होते हं आई हमже पार किई चाहएं कि हमारे बारत मार्थ के और सब्सक्राइब करेंगे किस टाइब के ऐसे कारन होगे और आखरी में जानेंगे इसके effective homeopathic medicines जिसका अगर आप यूज करते हैं तो अगर आपको birth mark की शिकायत हैं चाहे वो आपको face पर हो चाहे वो आपको neck पे हो चाहे वो आपको back region पे हो थाइ की रीजन पे हो हैंड पे हो तो इन सभी जदो कि बर्थ मार्क शिकायत है वो बहुत ही जांद ब्लैकिश ताई पैप्ट बौक के पर जानेंगे फट्फिण हमें पर हमेड़कِ तो फ्रेंड्स बर्थ मार्क यानि की जो हमें बच्पन से ही जो हमारे शरीर पे हमारे स्कीन हमारे तवचा पे जो मार्क प्रेजन्ट होते हैं शुरू से ही बच्पन से ही तो उसे हम दोस्तों बर्थ मार्क कहते हैं यह जो बर्थ मार्क होते हैं यह डिफेंट डिफेंट कलर आपको यह एक मार्ज प्रेजंट के प्र हो सकते हैं और आपको आपको मार्प्रिजन होते हैं तोmost प dau है तो आपको से attent अगर आपकी face की skin पर present हो सकते हैं, आपकी हतेलियों पर, आपके हाथ पर, mostly condition पर, neck पर, गर्दन पर, chest पर, back पर, इन सभी ही conditions पर दोस्तों ये birthmark हमारी skin पर present हो सकते हैं, तो इसके बहुत सारे कारण होते हैं, जिस विज़े से हमें birthmark की शिकायत होती हैं, इसके दोस्तों कई सबसे पहला कारण होता है, melanin pigments का formation होने की कारण, यानि कि दोस्तों हमारी स्कीन होती हैं, उस पर melanocytes नाम की cells डियो होती हैं, और यह melanocytes cell करती क्या हैं, धोस्तों, ये melanin का formation करती हैं, melanin डोस्तों एक ऐसा pigment होता है, जो हमारी colour को दोategorit करता, यानि कि अगर melanin pigments हमारी इस जो प्रकमेंट लाइटिस लिए पिगमेंट्स पे अगर आपको बताया है कि जो ग्रहते हैं यह ब्लेक पिगमेंट्स होते हैं वेशनी की क्या होता है है फेंड्स के बच्पन से अगर यह आपका बर्थ मार्ग का बिर्ध में अगर ब्लैक इश कलर का या फिर डार्क ब्राउन या लाइट प्राउन कलर का है तो इसका कारण हो सकता है million pigments के एक जगे पर इखटे होने की वज़े से यह आपस में एक sport बना देते हैं जिसे हम birth mark दोस्तों कहते हैं अगर दोस्तों आपको blackish और dark brown के अलावा अगर आपको reddish color के अगर आपको birth mark जो है वो reddish color के हैं तो वो हो सकता है कि आपके जो blood vessels होती है यानि कि जो खून की निलिया होती है वो blood vessels के ओग्रोथ हो जाती है हमें बच्पन से ही यानि कि by birth से ही तो उस वज़े से वो आपको reddish color के जो है birth mark शो करता है यानि कि एक patches के form में जो irregular shape के हो सकते है यानि कि इसकी margins होती है वो irregular भी हो सकती है और इसकी margins कभी-कभी regular भी हो सकती है यानि कि circular patches बन सकते हैं कभी irregular margins वाले भी आपको patches आपको skin पे देख सकते हैं साथ यह साथ दोस्तों यह रेज़ भी हो सकते हैं, यह जो आपको बर्तमार्क यह उठे हुए, अपनी स्कीन से थोड़े से उठे हुए हो सकते हैं, या फिर दोस्तों यह फ्लैट भी हो सकते हैं, लेकिन मोस्तली कंडीशन में हमको फ्लैट ही बर्तमार्क देखने को मिलते हैं बर्फिर्ट्स यह जो हमारी बर्थमार्ग होते हैं इसे हमें कोई भी नुकसान नहीं होता है तो आपको टेंशन नहीं की जुरूत नहीं है क्योंकि अगली सा लूक देते हैं इसलिए हमें बहुत दद ग्यूरिसिटी हो जाती है कि हम ऐसा क्या करें तो अगर आपको फेस पे effective medicine है थूजा मलर टींचर यानि की थूजा मलर टींचर जो होता है थूजा क्यू मैडिसन जो होती है वो बहुत इच्छी मैडिसन होती है किसे भी टाइप की शरीर पे ओर ग्रोथ होने की लिए या फिर दोस्तों अगर आपको ब्लैकनिंग ऑफ स्कीन हो गई है डाक ब्राउन गया है उसको यह ठीक करने में बहुत मददगार मैडिसन है इसको आप ज़रूर जो है इस्तमाल कीजिए इस थूजा मैडिसन को आपको लगाने के लिए इस्तमाल करना है यानि की थूजा मलर टींचर आप पर्चिस करके लेके आईए आप SBL कंपनी का भी पर्चिस कर सकते साह 1-3 चरह साथ आप इसे शावर कंपनी का या तो फिर रेक्विक कंपनी का भी आप इससे पर्चिस कर सकते हैं इससे आप मार्चेश कर में तो अपने पर्टीकुलार बर्थ मार्क वाली जगे पर आप सब्राइ कीजिए यानि की 5 drops आप अपने हतेलियों पर ले लीजिए उसको फिर आप अपने birth mark वाले जो हिस्सा है दोस्तों उस पर आप कम से कम दिन में 2-3 बार आप उसे apply कीजिए ये जो बर्थ मार्क होते हैं जो हमें बच्पन से ही होते हैं दोस्तों मार्क हमारे स्कीन पे होते हैं ये जो मार्क होते हैं शुरवाती में बहुत छोटे होते हैं और दीरे-दीरे हमारी स्कीन जैसे ही हमारी स्कीन जो है दीरे-दीरे अपना सर्फेस एरिया बढ़ाती है या करती है आप इसे लोकली जो है उस बर्थ मार्क के वाले जो एरिया है उस पर आप कम से कम दिन में दो से तीन बार आप उससे अपलाई कीजिए सेकेंड जो मैडिसेन दोस्तों वह है बर्बरी सकाफोलिय मुदर टींचर यह भी बहुत अच्छी मैडिसेन है फ्रेंड्स हमारे सकीन के कलर को लाइट करने के लिए बहुत अच्छी काम करती है इंपुरिटी इसको रिमूव करती है साथी साथ टोटल हमारे सकीन को हेल्दी करने के लिए भी बर्बी सकाफोलियम बहुत अच्छा काम करती है डाक स्पोर्ट को रिमूव करती है जो भी धब्बे हमारे सकी बन गए हैं तो उसको मिलेनिन प्रिग्मेंट को कम करने के लिए बहुत मददगार हैं इसलिए आपको बर्बरी सेकाफोलियम मुले टींचर का भी इस्तमाल करना है इसको भी आप आप एस्बील की शौबे की या फिर आप जर्मन की भी पर्चेस कर सकते हैं ठर्टीवल पर्चेस कीजिए इसको भी आपको कम से कम दिन में दो से तीन बार अपने पर्टीकुलर बर्थ मार्क वाले हिस्ते पर आपको अप्लाए करना है नॉर्मली आप कॉटन की हेल्प से कम से कम दो से तीन बार तो आपको बहुत अच्छी रिजल्ट मिलेंगे अपकी पर्टीकुलर बर्थ मार्क वाला हिस्सा है वो जो ब्लैक डार्ग ब्राउन या लाइक ब्राउन इस कलर का है तो वो धिर दिर अपना डिसकोलरेशन जो है नॉर्मल स्कीन की जिसा हो जाएग और इन मैडिसन को आप कम से कम तीन महीने तक अपने फेस वाले अपने बर्थ मार्क वाले हिस्से पर आप इस अपलाई कीजिए चाहो फ्रेंड्स तो आप इस रूस वोटर की साथ एड़ करके भी जो है आप इस अपलाई कर सकते हैं और ये तोनों ये मैडिसन को आप कम से आपका जो हिस्सा है पर्टिकुलर एरिया है बर्तमार का जिसमें डिस्कलरेशन हो गया है ब्लैक इस डाक ब्राउन लाइट ब्राउन या फिर राड़िश क्लर का तो वह नॉर्मल हो पाएगा तो दोस्तों आज के लिए पिस इतना ही आज इस वीडियो कमें पर ही आइंड कर करती हूं और आशा करती हूं आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा आपको मेरा वीडियो इंफॉर्मार तो लगा हो तो प्लीज से चैनल को सिस्क्राइब करना ना भूलिए और नीचे दिये लाइक के बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए पास इमें बेल आइकाने उसे भी करता हाँ